हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। चलो आज मैं फिर से इस वीडियो में लेकर आया हूँ उड़ान सीरीज का क्वेश्चन। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि उड़ान सीरीज में हम किस टाइप का क्वेश्चन को सॉल्व करवाते हैं। जी हाँ दोस्तों, JEE main and advance में पूछा गया, प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछा गया उसी का सॉल्यूशन हम करवाते हैं उड़ान सीरीज में। तो आज फिर से लेकर आया हूँ उड़ान सीरीज का क्वेश्चन, जो कि है Atomic structure class 11 chemistry का। चलो देर ना करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करवाता हूँ। पहले एक बार क्वेश्चन को रीड कर लो आप लोग, एक बार क्वेश्चन को रीड कर लो। तो क्वेश्चन में पूछा गया है, देखो कि इन चार ऑप्शन में से, इन चार ऑप्शन में से कौन सा isoelectronic सेट है, कौन सा isoelectronic होगा। ठीक है, तो बच्चों सबसे पहले जो वर्ड यहाँ पे लिखा गया है आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स, पहले उसको समझ लो कि ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स क्या होता है। अगर वर्ड आपको पता हो जाए कि वर्ड क्या वर्ड आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स का मीनिंग क्या पत, क्या है वो पता हो जाए तो क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगा आप लोगों को। तो सबसे पहले देखो आइसो, आइसो का मतलब क्या होता है, सेम। क्या होता है बच्चों, सेम। क्लियर। और यहाँ जो इलेक्ट्रॉनिक्स लिखा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक का मतलब है इलेक्ट्रॉन से। क्या मतलब है बच्चों, इलेक्ट्रॉन से। तो अब दोनों वर्ड को हम अगर मिलाकर बोले कि आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स क्या होता है, तो हम बोल सकते हैं कि ऐसा <laughs> कोई भी स्पीसीज जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगा, बराबर होंगे। ऐसा कोई भी स्पीसीज जिसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो, बराबर हो, उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से। क्लियर। तो isoelectronic पहचानना हो तो क्या पहचानना चाहिए बाबू, कि इलेक्ट्रॉन सेम है कि नहीं। अगर इलेक्ट्रॉन सेम होंगे तो वो किसकी एग्जाम्पल होंगे, आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स का। क्लियर। तो बाबू isoelectronic समझ में आ गए कि हमें पता करना है कि किस किस में इलेक्ट्रॉन की संख्या सेम है, और जब इलेक्ट्रॉन सेम होगा तो सिंपल वो आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स होंगे। क्लियर। अब देखो हमें सभी में क्या करना पड़ेगा, सभी का इलेक्ट्रॉन्स निकालना होगा, है कि नहीं बच्चों, सभी का इलेक्ट्रॉन्स निकालना होगा और इलेक्ट्रॉन सेम होगा तो हम बोल देंगे क्या कि वो आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स है। क्लियर। तो देखो सबसे पहले हमें इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करना है। तो इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने के लिए थोड़ा बहुत थोड़ा सा आप ध्यान देना कि इलेक्ट्रॉन्स निकालना होगा, हो सकता है एटम पे कोई चार्ज ना हो, ऐसा दे सकता है, या एटम पे पॉजिटिव चार्ज दे दे या एटम पे निगेटिव चार्ज दे दे। तो हमें इलेक्ट्रॉन कैसे निकालना है वो हमको समझना होगा, ठीक है। तो देखो मैं आज कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ। कभी भी एटम पे निगेटिव चार्ज दे, पॉजिटिव चार्ज दे या बिना कोई चार्ज का हो एटम, ठीक है, तो उसमें इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले चलता हूँ, ऐसा एटम लेता हूँ जिस पे कोई चार्ज नहीं है, ठीक है बच्चों, मतलब न्यूट्रल एटम है, कोई चार्ज नहीं है। तो अगर न्यूट्रल एटम दिखाई दे या बिना किसी चार्ज का एटम दिखाई दे तो जो एटम का एटॉमिक नंबर होगा वही उसका इलेक्ट्रॉन होता है। जितना जो एटॉमिक नंबर होगा वही क्या होगा, इलेक्ट्रॉन होगा। कब? जब एटम पे कोई चार्ज नहीं हो। क्लियर? देखो मैं लिख भी देता हूँ कि अगर मेरे पास क्या हो बाबू, न्यूट्रल एटम हो, तो न्यूट्रल एटम में हम लोग क्या देखते हैं, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर किसके बराबर होता है, इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। और एटॉमिक नंबर को हम लोग किससे दिखाते हैं, जेड से दिखाते हैं। तो बाबू एक बात तो कंफर्म हो गया कि अगर न्यूट्रल एटम है, मतलब एटम पे कोई चार्ज नहीं है, तो जो उसका एटॉमिक नंबर वही उसका इलेक्ट्रॉन। देखो जैसे कि हमने सोडियम लिया, तो देखो यहाँ पे कोई चार्ज दिख रहा सोडियम के ऊपर? नहीं दिख रहा। तो सोडियम का एटॉमिक नंबर तो 11 होता है, है कि नहीं बच्चों? सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, 11 होता है। जब एटम पे कोई चार्ज नहीं है तो जितना उसका एटॉमिक नंबर उतना ही क्या होगा बच्चों, इलेक्ट्रॉन होंगे। तो अभी सोडियम पे कितने इलेक्ट्रो, सोडियम में कितने इलेक्ट्रॉन है, तो हम बोलेंगे एटॉमिक नंबर 11, तो इलेक्ट्रॉन भी क्या होगा, 11 होंगे। क्लियर? उसी तरह देखो मैं एक, एक, एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, मैग्नीशियम है ना, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर 12। अब देखो बच्चों यहाँ मैग्नीशियम पे कोई चार्ज दिख रहा नहीं दिख रहा, इसका मतलब क्या होगा कि जितना उसका एटॉमिक नंबर, जितना उसका एटॉमिक नंबर उतना ही क्या है बच्चों, उतना इलेक्ट्रॉन होंगे। तो देखो तो एटॉमिक नंबर कितना, ट्वेल्व, तो इलेक्ट्रॉन भी क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया। क्लियर? ये कब का केस है बाबू, जब न्यूट्रल एटम होंगे तो हो सकता है न्यूट्रल हो, ठीक है। न्यूट्रल का कहानी मैंने आप लोगों को बता दिया। चलो अब चलते हैं पॉजिटिव एटम के पास। अगर एटम पे पॉजिटिव चार्ज रहा तो इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं, है कि नहीं? तो देखो यहाँ पे लिख देता हूँ पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम, ठीक है बच्चों। अब हमें पता करना है कि पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम रहेंगे तो इलेक्ट्रॉन कैसे निकालेंगे। तो देखो, तो बाबू एटॉमिक नंबर मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैसे निकालेंगे हम लोग, तो पॉजिटिव चार्ज कैसे बनता है बाबू, तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से। पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम, एटम पे पॉजिटिव चार्ज कब आते हैं, जब वो इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है। क्लियर? अब यहाँ पे देखो, जब बाबू एटम इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा तो इलेक्ट्रॉन क्या होगा, घटेगा ना। जैसे जब कोई चार्ज नहीं है तो दोनों क्या है, बराबर है, इलेक्ट्रॉन और एटॉमिक नंबर बराबर थे। अब मान लो कि ये प्लस आ रहा, प्लस कैसे आता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से। तो हम किसी को इलेक्ट्रॉन देंगे तो मेरे पास इलेक्ट्रॉन की क्या होगा, कमी होगा, है कि नहीं? इलेक्ट्रॉन का क्या होगा मेरे पास, अगर हम किसी को दे दिए तो कमी होगा, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन से पॉजिटिव चार्ज बनता है। तो इलेक्ट्रॉन लॉस करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या घटेगा, ठीक है। तो निकालेंगे कैसे कि कितना होगा, तो पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे निकालेंगे बाबू, तो जितना एटॉमिक नंबर है वो लिख दो, जितना एटॉमिक नंबर है वो लिख दो, और जितना प्लस चार्ज है उतना इसमें माइनस कर दो सर, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे। क्लियर? जितने इस पे, जितने इस पे प्लस चार्ज है एटम पे उतना एटॉमिक नंबर से माइनस कर दो, तो क्या निकल जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे, ठीक है। जैसे कुछ एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे देखो, जैसे हमने बोला बाबू F, F E three plus है, क्या है बच्चों, एफ ई थ्री प्लस है, इसमें इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो बच्चों इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो प्लस चार्ज है, प्लस चार्ज में क्या करते हैं, एटॉमिक नंबर लिखते हैं और माइनस क्या करते हैं, चार्ज करते हैं। तो एटॉमिक नंबर कितना है बाबू, आयरन का कितना होता है, ट्वेंटी सिक्स होता है, और माइनस कितना कर दे, बोलो आप लोग खुद बताओ कितना माइनस कर दे, जल्दी जल्दी।
तो बाबू यहाँ पे देख रहे हो ना कितना प्लस दिख रहा, थ्री, तो कितना हो जाएगा बाबू, ट्वेंटी थ्री। क्लियर। तो जितना प्लस चार्ज रहे, प्लस चार्ज जितना रहेगा उतना क्या करेंगे हम, एटॉमिक नंबर में माइनस कर देंगे, तो हमें प्लस वाले एटम में इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे। क्लियर। अब एक और केस है सर, अगर नेगेटिव चार्ज होंगे तो इलेक्ट्रॉन कैसे निकालेंगे, है कि नहीं बच्चों? ये भी तो क्वेश्चन पूछ सकता है ना कि जब इलेक्ट्रॉन, जब इलेक्ट्रॉन ने, नेगेटिव चार्ज वाले एटम में कैसे निकालेंगे। तो देखो निगेटिवली चार्ज एटम, तो पहले मैं लिख देता हूँ यहाँ पे निगेटिवली चार्ज एटम। आ ये नेगेटिव चार्ज बनता कैसे है सर? तो बनेगा कब, जब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे। क्या होगा बच्चों, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे। ठीक है। अब देखो जब कोई चार्ज नहीं है तब दोनों बराबर थे, है ना, जब कोई चार्ज नहीं है तो बराबर थे। अब हम बाहर से ले लेंगे तो एटॉमिक नंबर से ज़्यादा क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। जब दोनों बराबर था तो कोई चार्ज नहीं थे। अब क्या हुआ, दस दस इलेक्-, दस एटॉमिक नंबर तो दस इलेक्ट्रॉन था मान लेते हैं। अब इलेक्ट्रॉन्स लेंगे तो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है, मतलब क्या करना पड़ेगा इस बार इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए, एटॉमिक नंबर लेंगे, माइनस वाले में इलेक्ट्रॉन कैसे निकालेंगे, माइनस वाले में कैसे इलेक्ट्रॉन्स निकालेंगे, तो एटॉमिक नंबर लेंगे और उसमें जितना माइनस दिख रहा हमको उतना हमको ऐड करना होगा। ठीक है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए क्या करेंगे बच्चों, इसमें इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए क्या करेंगे बच्चों, एटॉमिक नंबर और जितना माइनस उतना प्लस करेंगे, यहाँ पे जितना माइनस उतना प्लस करेंगे तो आंसर, तो इलेक्ट्रॉन्स निकल जाएंगे आपका। ठीक है, तो यहाँ पे देखो मान लेते एक कुछ भी ले लो, सी एल माइनस ले लेते हैं। क्या ले रहे हैं बच्चों, सी एल माइनस। तो क्लोरीन का सेवनटीन होता है बाबू, तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो सेवनटीन, जितना एटॉमिक नंबर वो लो और फिर माइनस है ना तो उसको प्लस कर दो, तो क्या हो जाएगा सेवनटीन प्लस वन एटीन। तो बाबू यहाँ से बस ये समझ में आ रहा आपको कि जब भी कभी माइनस दिखे तो उसको प्लस करना, जब भी कभी माइनस दिखे प्लस करो।
इलेक्ट्रॉन्स निकालते समय माइनस चार्ज दिखेगा तो प्लस करना, और प्लस चार्ज दिखेगा तो क्या करोगे बाबू, इलेक्ट्रॉन्स निकालते समय एटॉमिक नंबर में माइनस करोगे। ठीक है, देखो न्यूट्रल में क्या होगा बाबू, फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूं, न्यूट्रल एटम में क्या होगा कि एटॉमिक नंबर बराबर होगा इलेक्ट्रॉन्स का। पॉजिटिव में एटॉमिक नंबर बराबर नहीं होता इलेक्ट्रॉन का, या फिर नेगेटिव में बराबर नहीं होते। तो निकालेंगे कैसे, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं बच्चों, पॉजिटिव वाले में तो एटॉमिक नंबर लिखना, हम माइनस कर दो चार्ज, ठीक है, पॉजिटिव वाले में। निगेटिव वाले में एटॉमिक नंबर लिखो, प्लस कर दो चार्ज। क्लियर। तो अब इसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे अप्लाई करो और क्वेश्चन सॉल्व करो सर। ठीक है, इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। इसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पे अप्लाई करना है। ठीक है, तो अब पहचान लो बाबू आप लोग कि ये माइनस चार्ज है कि प्लस चार्ज है। बोलो, अब खुद बोलो आप लोग, माइनस है कि प्लस है? माइनस है। तो माइनस में इलेक्ट्रॉन्स कैसे निकालते हैं हम लोग, बताओ जल्दी। माइनस वाले में इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं? तो देखो माइनस वाले में इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं, एटॉमिक नंबर में चार्ज को ऐड करते हैं तब इलेक्ट्रॉन्स निकलता है। तो बताओ फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? नाइन होते हैं। कितना होता है बच्चों? नाइन। तो मैंने नाइन लिख दिया। अब यहाँ पे बताओ कि इस फ्लोरीन पे माइनस चार्ज कितना है, बोलो बोलो बोलो। तो खुद बोल दोगे सर वन माइनस चार्ज दिख रहा हमको, तो वन है बाबू, तो यहाँ पे प्लस वन कर दो, क्योंकि माइनस में क्या करना है, इलेक्ट्रॉन्स निकालते समय एटॉमिक नंबर में चार्ज को प्लस करना है। Atomic number plus charge, atomic number plus charge, क्या निकलेगा? निगेटिव वाले में इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे। क्लियर। अब बाबू यहाँ पे क्या चार्ज दिख रहा आपको, बोलो? प्लस दिख रहा। तो प्लस वाले में इलेक्ट्रॉन कैसे निकालते हैं? एटॉमिक नंबर माइनस चार्ज करते हैं। तो एटॉमिक नंबर कितना है? थ्री है ना बच्चों। तो इलेक्ट्रॉन्स निकालेंगे कैसे? तो यहाँ पे थ्री और माइनस वन करेंगे सर, तो देखो क्या आ जाएगा, टू। ठीक है, देखो दो यहाँ पे कितना आएगा बाबू, टेन आएगा। क्या इलेक्ट्रॉन्स बराबर दिख रहा? बोलो बोलो, दिख रहा बराबर? नहीं। तो यहाँ पे ये तो एग्जाम्पल नहीं होगा आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स का, फिर भी चेक कर लेता हूँ बाबू। यहाँ पे देखो प्लस है, प्लस दिख रहा है ना, जल्दी जल्दी बोलो, प्लस है। तो एटॉमिक नंबर सोडियम का कितना होता है? सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है बाबू? इलेवन होता है। तो प्लस है तो माइनस कर देंगे वन, तो कितना हो जाएगा टेन।
है ना बाबू। फिर यहाँ देखो, यहाँ भी प्लस है, तो प्लस वाले में क्या करता है, एटॉमिक नंबर लिखते हैं, इलेक्ट्रॉन्स निकालते समय एटॉमिक नंबर, और माइनस क्या कर देते हैं, चार्ज से, तो माइनस टू, ये भी कितना हो जाएगा बाबू, टेन। देखो ये टेन, ये टेन, ये टेन, ये, लेकिन ये टेन है नहीं है, तो ये एग्जाम्पल सही नहीं होगा। हमें बोला isoelectronic, तो सारा का इलेक्ट्रॉन क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए बच्चों। तो सारा का इलेक्ट्रॉन सेम इसमें तो नहीं है, तो ये एग्जाम्पल आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स का नहीं होगा। चलो इसको ट्राई करके देख लेते हैं। देखो नाइट्रोजन अभी नेगेटिव चार्ज दिख रहा है बाबू, तो नेगेटिव चार्ज में क्या करते हैं हम लोग, एटॉमिक नंबर प्लस चार्ज करते हैं। तो एटॉमिक नंबर कितना है बाबू नाइट्रोजन का, सेवन होता है। अब प्लस करते चार्ज को, तो माइन प्लस है बाबू, माइनस है ना, तो प्लस करते हैं तो कितना हो जाएगा, टेन, है ना बच्चों, टेन हो गया। फिर देखो लिथियम का कितना होता है बाबू, थ्री। अब लिथियम प्लस है इसलिए हम एटॉमिक नंबर लिखेंगे। अब प्लस वाले में क्या करते थे, माइनस करते थे, तो माइनस यहाँ पे क्या कर दिए, वन कर दिए। तो बताओ बच्चों यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन आ गया, बोलो आप लोग खुद बोलो, टू आएंगे, टू आ जाएगा। तो क्या टेन और टू बराबर होता है, बोलो टेन और टू बराबर होता है? नहीं, मतलब ये भी एग्जाम्पल नहीं होंगे, ठीक है, ये भी एग्जाम्पल करेक्ट नहीं है। अब इसका चाहोगे तो इसका खुद से निकाल लो बाबू, प्लस चार्ज है, प्लस वाले में क्या करते हैं, एटॉमिक नंबर में माइनस करते हैं। देखो यहाँ निकला हुआ है ऑलरेडी, तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन हो गया, ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस टू है ना बच्चों, कितना, टेन। अब ऑक्सीजन का कितना होता है बच्चों, एट होता है। तो एट जब होंगे और माइनस चार्ज है तो एट माइनस में तो प्लस करते हैं ना बाबू, टेन। तो देखो ये भी टेन, ये भी टेन, ये भी टेन, लेकिन ये टेन नहीं है, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं होगा ये। फिर इसमें देखो बाबू लिथियम प्लस है, क्या निकालने की जरूरत है मुझे, लिथियम प्लस, लिथियम प्लस कितने इलेक्ट्रॉन बाबू, टू। देखो एन ए, एन ए प्लस है, एन ए प्लस तो निकाल ही चुका ना सर, एन ए प्लस तो निकाल चुका ना, प्लस है तो एटॉमिक नंबर करते हैं, माइनस चार्ज करते हैं। तो सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है बच्चों, इलेवन, प्लस है तो माइनस वन कर दे, क्या हो जाएगा, टेन। इसको देख लो बच्चों, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट है और बाबू ये माइनस है कि प्लस है, तो माइनस है, तो माइनस वाले में क्या करते हैं, प्लस करते हैं, क्या हो गया, टेन। फिर फ्लोरीन का कितना एटॉमिक नंबर, नाइन होता है, क्या माइनस है या प्लस है, माइनस है, तो माइनस वाले में क्या करते हैं, प्लस करते हैं, है ना। तो यहाँ पे माइनस वन था तो प्लस वन किया, तो यहाँ भी टेन। देखो ये टेन, ये टेन, ये टेन, लेकिन ये टेन है, नहीं है सर, तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक्स होंगे? नहीं होंगे। क्लियर? तो फिर देखो नीचे वाला बाबू, देखो ये नेगेटिव है या पॉजिटिव है, देख के बताओ जल्दी से, निगेटिव है या पॉजिटिव है बोलो। तो निगेटिव है, तो निगेटिव वाले में क्या करते हैं बाबू, हम लिखते हैं एटॉमिक नंबर और चार्ज को प्लस करते हैं, है ना। तो देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा, टेन। फिर देखो ये भी निगेटिव है, तो निगेटिव है तो ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा, एटॉमिक नंबर एट होता है, निगेटिव है तो फिर प्लस करेंगे तो कितना, तो टू है तो टू प्लस करेंगे टेन। देखो ये भी निगेटिव है सर, तो एटॉमिक नंबर नाइन फ्लोरीन का, और निगेटिव है इसलिए क्या करेंगे यहाँ पे प्लस करेंगे, तो यहाँ पे प्लस वन करेंगे, तो ये भी कितना आएगा टेन। ठीक है, फिर सोडियम में देख लो बच्चों, सोडियम प्लस है सर, तो प्लस वाले में क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना, इलेवन, माइनस क्या करेंगे वन, तो क्या हो जाएगा टेन। अब देखो ये ऑप्शन में सभी का इलेक्ट्रॉन क्या है, टेन है सर, मतलब ये मेरा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स क्या होता है बच्चों, जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या दिखे, सेम दिखे, उसे क्या बोलते हैं, आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स। तो देख लो किस ऑप्शन में सेम दिख रहा है आप लोगों को, देख लो। ठीक है, तो किस ऑप्शन में, डी ऑप्शन में बाबू, तो आंसर ये हो जाएगा। तो जैसे ही आइसो इलेक्ट्रॉनिक का क्वेश्चन पूछा जाए तो ध्यान देना कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालना है मुझे, जिसमें इलेक्ट्रॉन सेम दिखा वो क्या होगा, आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स होंगे। और आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स जब भी इलेक्ट्रॉन्स निकालोगे तो तीन ही केस आएंगे आपके पास, या तो न्यूट्रल रहे एटम, या तो पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम हो, या तो निगेटिवली चार्ज्ड एटम हो। जब पॉजिटिवली न्यूट्रल रहेंगे तो क्या करेंगे हम लोग, जितना एटॉमिक नंबर उतना ही इलेक्ट्रॉन, क्लियर। और जब आपका पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम रहेंगे तो क्या करेंगे, जितना उसका एटॉमिक नंबर और चार्ज को माइनस कर देंगे। ठीक है, फिर बच्चों जब निगेटिवली चार्ज एटम होंगे तो क्या करेंगे, तो इलेक्ट्रॉन्स निकालते समय एटॉमिक नंबर लिखेंगे और नेगेटिव चार्ज है तो उसको प्लस कर देंगे, क्योंकि गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। तो उम्मीद करता हूँ इस टाइप का क्वेश्चन जब आप ये तरीका देख लोगे तो किसी भी, कोई भी क्वेश्चन आपको छूटेगा नहीं आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स का। क्लियर? चल दो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आप लोगों से।